Hello friends, welcome to GK Kraze. Friends, railway group D exam का फर्स्ट फेज खत्म हो चुका है। ये फर्स्ट फेज के 18 Shift में दोस्तों जितने भी सवाल पूछे गए थे सभी जीके सवाल हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। हर Shift में दोस्तों जीके के 20 सवाल पूछे जाते हैं, तो 18 Shift के पूरे 350 सवाल दोस्तों इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं। अगर आपका एग्जाम खत्म नहीं हुआ है यानी सेकंड थर्ड फेज में है तो इस वीडियो के आखिरी तक जरूर देखिएगा, क्योंकि दोस्तों बहुत सारे सवाल हूबहू रिपीट भी हो रहे हैं। और ये वीडियो जो है दोस्तों ये superfast revision वीडियो होने वाला है। बहुत ही कम टाइम में दोस्तों इतने सारे क्वेश्चन यानी 350 क्वेश्चन हम डिस्कस करने वाले हैं। सिर्फ 40 मिनट के अंदर ही दोस्तों हम सारे क्वेश्चन को डिस्कस कर लेंगे। तो दोस्तों 25 august 2022 के जो 60 सवाल पूछे गए थे वो वीडियो के आखिरी में डिस्कस करेंगे। अब चलिए दोस्तों पहले हम 24 august से शुरू करते हैं। दोस्तों सवाल पूछा गया था मकर संक्रांति ये किस महीने में मनाया जाता है? तो जनवरी महीने में मनाया जाता है। सही आंसर हो जाएगा जनवरी महीना। और दोस्तों कब मनाया जाता है? 14 या 15 तारीख को ये मनाया जाता है। तमिलनाडु में इसे पोंगल नामक उत्सव के रूप में मनाते हैं, जबकि दोस्तों कर्नाटक, केरल, आंध्र प्रदेश में इसको सिर्फ संक्रांति के रूप में ही मनाते हैं। और याद रखिए दोस्तों ये भारत के साथ साथ नेपाल में भी मनाया जाता है मकर संक्रांति। नेक्स्ट सवाल है 11वां मौलिक कर्तव्य कब जोड़ा गया था? तो दोस्तों 2002 को जोड़ा गया था 11वां मौलिक कर्तव्य। और किस संवैधानिक संशोधन के द्वारा? 86वें संविधान संशोधन के जरिए इसको जोड़ा गया था, याद रखिए। तो अगला सवाल है दोस्तों 1813 का एक्ट कौन सा है? तो दोस्तों सही आंसर होगा चार्टर अधिनियम, इस एक्ट का नाम था 1813 चार्टर एक्ट। और इसके बारे में भी यहाँ पे देख सकते हैं। नेक्स्ट सवाल दोस्तों पूछा गया था केंद्रीय ग्रामीण विकास और पंचायती राज मंत्री कौन है? सही आंसर होगा गिरिराज सिंह है दोस्तों। दोस्तों नेक्स्ट सवाल पूछा गया था विश्व आर्द्रभूमि दिवस का थीम क्या रखा गया था? 2022 का जो वर्ल्ड वेटलैंड्स डे मनाया गया उसका थीम दोस्तों क्या रखा गया था? तो wetlands action for people and nature ये रखा गया था। नेक्स्ट सवाल दोस्तों पूछा गया था दुनिया में बोलने वाली कुल संख्या के हिसाब से बंगाली भाषा विश्व में कितने नंबर पर है? तो सही आंसर होगा 7वें नंबर पे है। सबसे ज़्यादा बोला जाता है इंग्लिश, दूसरे नंबर पे है मांडारिन, तीसरे नंबर पे है हिंदी, चौथे में है स्पेनिश, पाँचवें में फ्रेंच, छठा में दोस्तों है अरबिक, सातवां में है बंगाली। नेक्स्ट दोस्तों है भारत ने किसके खिलाफ, किस देश के खिलाफ 6 फरवरी 2022 को अपना 1000वां मैच खेला? तो सही आंसर होगा वेस्ट इंडीज के खिलाफ, वेस्ट इंडीज इसका सही आंसर होगा। नेक्स्ट सवाल दोस्तों है LIC विश्व स्तर पर कौन सा मूल्यवान बीमा ब्रांड है? तो 10 नंबर का दोस्तों ये मूल्यवान बीमा ब्रांड है, 10वां इसका सही आंसर होगा। दोस्तों नेक्स्ट सवाल है पंजाब और महाराष्ट्र सरकारी बैंक का जो मर्ज जनवरी 2022 में किस बैंक के साथ किया गया था? तो किसके साथ दोस्तों किया गया था? यूनिटी स्मॉल फाइनेंस बैंक के साथ किया गया था, याद रखिए।
जनवरी 2022 के दोस्तों सबसे ज़्यादा सवाल पूछे जा रहे हैं, तो जनवरी महीने के करंट अफेयर को आप जरूर ठीक से पढ़िएगा। कहाँ से पढ़िएगा भी बताया जाता हूँ। हमारे GK Kraze application में जनवरी महीने का ही दोस्तों 200 सवाल मिल जाएंगे। फरवरी, मार्च, अप्रैल महीने सभी का दोस्तों आपको मिल जाएंगे और सारे के सारे सवाल जो हैं वहीं से ही पूछे जा रहे हैं। इसका जो PDF भी दोस्तों आपको मिल जाएगा, क्विज भी मिल जाएगा, topic wise notes भी मिल जाएगा, सब कुछ एक ही जगह में दोस्तों आपको हमारे GK Kraze application में मिल जाएगा। और साथ साथ दोस्तों इस वीडियो का कंप्लीट PDF भी आपको हमारे GK Kraze application में ही मिल जाएगा। लिंक है इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दोस्तों, डाउनलोड कर लीजिएगा। नेक्स्ट सवाल है, 1960 में सिंधु जल समझौता में भारत की पश्चिमी नदियों में से हिस्सा कितनी है? तो सही आंसर होगा 20% पानी का उपयोग करने की अनुमति है दोस्तों भारत को, 20% इसका सही आंसर होगा। दोस्तों नेक्स्ट सवाल है, 2022 का AFC women's Asian cup कहाँ आयोजित हुआ? तो ये मुंबई में आयोजित हुआ। नेक्स्ट सवाल है, आर्टिकल 53 के अनुसार संघ की कार्यपालिका शक्ति किसमें निहित है? तो राष्ट्रपति में दोस्तों निहित है, भारत के प्रेसिडेंट में। नेक्स्ट सवाल दोस्तों पूछा गया था, महिला और बाल विकास मंत्री जुबिन ईरानी ने महिलाओं और बच्चों के अधिकारों की रक्षा हेतु कौन सी परियोजना शुभारंभ किया है? तो स्त्री मनोरक्षा परियोजना शुभारंभ किया है, ये सवाल पूछा गया था। नेक्स्ट सवाल दोस्तों, नमामि गंगे योजना का मुख्य उद्देश्य क्या है? इसका सही आंसर क्या होगा? इसका जो उद्देश्य है गंगा नदी के प्रदूषण को समाप्त करना और नदी को पुनर्जीवित करना। इसका जो शुरुआत हुआ था 10 जुलाई 2014 को हुआ था। नेक्स्ट सवाल है दोस्तों, चौथा खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2021 में सर्वाधिक गोल्ड मेडल किस राज्य को मिला? तो सही आंसर होगा 52 गोल्ड मेडल मिला है हरियाणा राज्य को, दूसरे नंबर पे है महाराष्ट्र, तीसरे नंबर पे है कर्नाटक। दोस्तों जो PDF मैंने आपको GK Kraze application में दिया था उससे दोस्तों सारे के सारे सवाल पूछे जा रहे हैं, क्योंकि दोस्तों यहाँ पे 2021 और 2022 के सारे स्पोर्ट्स करंट अफेयर को दोस्तों इसी तरह से सजाया गया है, क्योंकि दोस्तों इससे बाहर सवाल बन ही नहीं सकते, क्योंकि दोस्तों सभी को यहाँ पे शामिल किया गया है। अगर आप ये PDF नहीं पढ़े हैं दोस्तों जरूर पढ़ लीजिएगा, इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है। GK Kraze application का पहले डाउनलोड कर लीजिए और वहाँ से दोस्तों सभी को पढ़ डालिए। कंप्लीटली फ्री PDF है दोस्तों, ये आपको हमारा एप्लीकेशन में मिल जाएगा। साथ साथ दोस्तों पुरस्कार सम्मान से भी, उसके बाद जितने भी योजना इंडेक्स से पूछा जा रहा है, उसके बाद जो दिवस एंड थीम से पूछा जा रहा है, सब कुछ दोस्तों वहीं से ही पूछा जा रहा है। 90% करंट अफेयर का सवाल दोस्तों हमारे GK Kraze application से पूछा जा रहा है। हजारों बच्चों इसका फायदा उठा रहे हैं दोस्तों, आप भी जरूर उठाइए। नेक्स्ट सवाल है दोस्तों, किस संविधान संशोधन के तहत अनुच्छेद 21A शिक्षा का अधिकार जोड़ा गया है? तो सही आंसर होगा 86वें संविधान संशोधन के तहत इसको 2002 में लाया गया था। नेक्स्ट सवाल है दोस्तों, who is the highest NFT holder in India? India में सबसे ज़्यादा NFT किसके पास है? अमिताभ बच्चन के पास 7.18 करोड़ का। और NFT का फुल फॉर्म क्या होता है? Non fungible token.
रेड सैंडर्स यानी रेड सैंडलवुड वृक्ष दोस्तों भारत में कहाँ पाए जाते हैं? तो आंध्र प्रदेश में पाए जाते हैं, आंध्र प्रदेश ये आंसर होगा। नेक्स्ट दोस्तों है पर्यावरण प्रेमी पंथ बिश्नोई ये किस राज्य में है? तो ये राजस्थान राज्य में है। बिश्नोई दोस्तों उत्तर पश्चिमी भारत के पश्चिमी राजस्थान के एक पर्यावरण प्रेमी पंथ यानी संप्रदाय है और इस पंथ के संस्थापक कौन थे? जाम्भोजी महाराज। नेक्स्ट सवाल है कलकत्ता नगर निगम की स्थापना किस एक्ट के तहत की गई थी? तो चार्टर एक्ट 1726 के तहत की गई थी। सरीसृप का लिंग दोस्तों निर्धारण किसके पर निर्भर करता है? तो तापमान के पर निर्भर करता है सरीसृप का लिंग का निर्धारण। नेक्स्ट सवाल है कब से दोस्तों केंद्रीय बजट यानी यूनियन बजट को फरवरी के आखिरी दिन के बजाय पेश किए जाने की परंपरा को शुरू की गई? तो 1 फरवरी 2017 से दोस्तों पहली बार किसके द्वारा पेश किया गया? अरुण जेटली के द्वारा। दोस्तों नेक्स्ट सवाल है भारत में स्वर्ण यानी गोल्ड पर ऋण देने वाला एकमात्र बैंक कौन सा है? तो मुथूट फाइनेंस, इसका सही आंसर होगा मुथूट फाइनेंस बैंक। नेक्स्ट दोस्तों है भारत में कुल कितने भाषा विश्वविद्यालय हैं? तो 6 लैंग्वेज यूनिवर्सिटी हैं यानी 6 भाषा यूनिवर्सिटी विश्वविद्यालय हैं। उनका नाम भी दोस्तों देख सकते हैं, श्री लाल बहादुर शास्त्री राष्ट्रीय संस्कृत विद्यालय न्यू दिल्ली में है, राष्ट्रीय संस्कृत विद्यापीठ तिरुपति में है, English and foreign language university Hyderabad में है, महात्मा गांधी अंतर्राष्ट्रीय हिंदी विश्वविद्यालय ये दोस्तों कहाँ पे? वर्धा में है, मौलाना आज़ाद नेशनल उर्दू यूनिवर्सिटी ये दोस्तों हैदराबाद में है, राष्ट्रीय संस्कृत संस्थान दोस्तों न्यू दिल्ली में है। नेक्स्ट सवाल है भारत का सर्वोच्च कार्यपालिका का प्रमुख कौन है? तो भारत के राष्ट्रपति दोस्तों हैं, इसका सही आंसर होगा भारत के राष्ट्रपति। नेक्स्ट सवाल है दोस्तों पंथ लासा ये क्या है? पंथ लासा दोस्तों ये सुपर ओशन है, इसको दोस्तों पंथलासिक महासागर भी कहा जाता है। मिलियंस ईयर पहले दोस्तों ये हमारा पृथ्वी में रहा करता था, जो पांजिया आप सुने होंगे, बिग बैंग थ्योरी, ये इससे सवाल पूछा गया है। नेक्स्ट सवाल इंदिरा गांधी ने रुपए का अवमूल्यन कब किया था? तो 1966 में दोस्तों किया था, याद रखिए ये सवाल पूछा गया था। दोस्तों नेक्स्ट सवाल पूछा गया था बुद्ध को ज्ञान प्राप्ति कहाँ हुई थी? तो बोध गया में दोस्तों, बिहार का बोध गया में हुई थी बुद्ध को ज्ञान प्राप्ति। नेक्स्ट सवाल है महेंद्रगिरी पर्वत किस राज्य में स्थित है? तो दोस्तों ये ओडिशा राज्य में स्थित है, ओडिशा का गजपति डिस्ट्रिक्ट में स्थित है। भारत में नोट छापने का एकमात्र प्राधिकरण किसके पास है? तो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के पास है। आपको कमेंट बॉक्स में बताना है दोस्तों रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया का स्थापना कब हुआ था, क्योंकि दोस्तों ये भी आपके शिफ्ट में पूछा जा सकता है। तो बताइए कमेंट बॉक्स में रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया का स्थापना कब हुआ था, अभी वर्तमान में इसके चेयरमैन यानी प्रेसिडेंट कौन है। नेक्स्ट सवाल है दोस्तों नट्यांजलि उत्सव तमिलनाडु में कब मनाया जाता है? तो महाशिवरात्रि को मनाया जाता है। नेक्स्ट सवाल है 2022 का शीतकालीन ओलंपिक में भारत की तरफ से भाग लेने वाला एकमात्र खिलाड़ी कौन है? तो स्कीयर आरिफ खान है। और ये जो 2022 का विंटर ओलंपिक कहाँ हुआ था? चीन का बीजिंग में हुआ था। नेक्स्ट है दोस्तों महात्मा गांधी ने 1919 में किस एक्ट के विरुद्ध सत्याग्रह किया था? तो रॉयलेट एक्ट के विरुद्ध दोस्तों इसका सही आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट सवाल है, भारत का ध्रुवीय प्रमोचन रॉकेट PSLV C25 14 फरवरी 2022 को सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र से दोस्तों कौन सा उपग्रह को लॉन्च किया? तो EOS-04 को लॉन्च किया। EOS-04 इसका सही आंसर होगा। तो अब चलिए दोस्तों 23 august 2022 में जो सब सवाल पूछे गए थे आपका जीके से, उन सभी को डिस्कस करते हैं। तो निशागंधी नृत्य उत्सव कहाँ पर मनाया गया है? सही आंसर होगा केरल में मनाया गया है। केरल इसका सही आंसर होगा। ये उत्सव दोस्तों केरल पर्यटन विकास निगम द्वारा दक्षिण भारत के तिरुवनंतपुरम शहर में आयोजित किया जाता है। नेक्स्ट सवाल है, कौन सा पंचायती राज का अंग नहीं है? तो ग्राम निगम दोस्तों ये पंचायती राज का अंग नहीं है। ग्राम पंचायत का जो अंग सब है पंचायत समिति, जिला परिषद। नेक्स्ट सवाल है, कौन सा शास्त्रीय नृत्य नहीं है? तो बंगाली जो है ये एक शास्त्रीय नृत्य नहीं है जो कि दिया गया था। नेक्स्ट दोस्तों है, सभी शास्त्रीय नृत्यों को आप जरूर याद रखिए, आपके Shift में भी इसी से ही रिपीट हो सकता है। तो भारतनाट्यम, कथक, कथकली, कुचिपुड़ी, ओडिसी, मणिपुरी, सत्रिय एंड मोहिनी नाट्यम, ये सारे के सारे भारत के शास्त्रीय नृत्य हैं। दोस्तों नेक्स्ट सवाल है, यमुना नदी का सहायक नदी कौन सी है? तो चेनाब नदी इसका सही आंसर होगा। और याद रखिए और भी बहुत सारे सहायक नदी हैं यमुना के, Sindh river, Tons, Chambal, Hindon and Betwa and Ken. और याद रखिए दोस्तों यमुना ये यमुना नदी ही एक सहायक नदी है गंगा नदी का। और यमुना नदी कहाँ से निकलता है? यमुनोत्री से निकलता है। और दोस्तों ये प्रयाग में गंगा नदी के साथ मिल जाता है। नेक्स्ट सवाल, किस भारतीय खिलाड़ी ने अपना 100th test match Mohali में मार्च 2022 में खेला? तो विराट कोहली ने दोस्तों खेला है अपना 100th test match, किसके वर्सेस? श्रीलंका के वर्सेस। नेक्स्ट सवाल है, भारत ने वेस्टइंडीज के खिलाफ 6 फरवरी 2022 को कौन सा ODI match खेला? तो 1000वां ODI match खेला। नेक्स्ट दोस्तों पूछा गया था 20 सूत्री कार्यक्रम की शुरुआत कब हुई थी? तो 1975 में दोस्तों हुई थी। 20 सूत्रीय कार्यक्रम का घोषणा वर्ष जो है 1975 है। और तत्पश्चात दोस्तों 1982, 1986, 2006 में इस कार्यक्रम को पुनः संरचना किया गया है। नेक्स्ट सवाल है, राजकोषीय नीति यानी फिस्कल पॉलिसी कौन बनाता है? तो सरकार बनाते हैं फिस्कल पॉलिसी, राजकोषीय नीति। जैसे दोस्तों मौद्रिक नीति को भारतीय रिजर्व बैंक बनाता है, उसी तरह राजकोषीय नीति को सरकार बनाता है। नेक्स्ट सवाल है, NK Singh किस वित्त आयोग के अध्यक्ष थे? तो 15वें वित्त आयोग के अध्यक्ष थे। मदर टेरेसा ने मिशन रीच ऑफ चैरिटी की शुरुआत कब की थी? तो 1950 में दोस्तों, अक्टूबर 7 1950 में की थी। दोस्तों नेक्स्ट सवाल है, निम्नलिखित में से कौन सा भारत का भौगोलिक क्षेत्र सिंधु से ब्रह्मपुत्र नदी तक लगभग 2500 किलोमीटर फैला हुआ है? तो हिमालय इसका सही आंसर होगा। नेक्स्ट सवाल है, कौन सा पंचायती राज का अंग नहीं है? ये मैंने आपको बता दिया।
दोस्तों नेक्स्ट सवाल है, ईस्ट इंडिया कंपनी के भारतीय क्षेत्रों के प्रशासन को अधिक सक्षम और उत्तरदायित्वपूर्ण बनाने के लिए ब्रिटिश द्वारा कौन सा एक्ट लाया गया? तो 1784 इसका सही आंसर होगा। नेक्स्ट है, मार्च 2022 तक नए रिपोर्ट के अनुसार कितने प्रतिशत ग्रामीण बच्चों का नामांकन जारी किया गया है? तो 70.3%। ये जो सवाल है दोस्तों, ये जो नामांकन, ये स्कूल में नामांकन, इस जो सवाल पूछा गया था स्कूल में नामांकन का पूछा गया था। देख सकते हैं annual status of education report के अनुसार दोस्तों भारत में 2021 में 70.3% बच्चों ने सरकारी स्कूलों में दाखिला किया है। नेक्स्ट सवाल है, CSIR वैज्ञानिक औद्योगिक अनुसंधान परिषद जिज्ञासा कार्यक्रम के तहत बच्चों के लिए दोस्तों भारत की पहली वर्चुअल साइंस लैब किसने लॉन्च किया है? तो डॉक्टर जितेंद्र सिंह ने लॉन्च किया है। नेक्स्ट सवाल है, खाद्यान्न आपूर्ति के लिए सरकार की सबसे बड़ी योजना कौन सी है जिसे सितंबर 2022 तक बढ़ाया गया है? तो प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना इसका सही आंसर होगा। नेक्स्ट सवाल है, भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन इसरो ने विकास इंजन का सफलतापूर्वक परीक्षण किस राज्य में किया? तो तमिलनाडु राज्य के महेंद्रगिरी में किया। नेक्स्ट सवाल है, मंत्री परिषद लोकसभा के प्रति सामूहिक रूप से उत्तरदायी होगी किस अनुच्छेद में है दोस्तों? 75 अनुच्छेद में। दोस्तों नेक्स्ट है, नीरज चोपड़ा ने किस ओलंपिक में स्वर्ण पदक जीता है? तो किस ओलंपिक में? 2020 का टोक्यो ओलंपिक में। दोस्तों ये 2021 में एक्चुअली हुआ था क्योंकि 2020 में कोविड के कारण इसको पोस्टपोन किया गया था। नेक्स्ट सवाल दोस्तों पूछा गया था, बीड़ी किस पत्ते से बनाया जाता है? तो तेंदुपत्ता से दोस्तों बनाया जाता है। दोस्तों नेक्स्ट सवाल है, बेसिक पवन ऊर्जा क्षमता सूचकांक में भारत का स्थान क्या है? तो चौथा स्थान है दोस्तों, चौथा इसका सही आंसर होगा। पहला स्थान पर है चाइना, दूसरे स्थान पर है यूनाइटेड स्टेट्स, तीसरे स्थान पर है जर्मनी। दोस्तों नेक्स्ट सवाल है, किन्हें फरवरी 2022 में insolvency and bankruptcy board of India का अध्यक्ष नियुक्त किया गया है? तो रवि मित्तल दोस्तों इसका सही आंसर होगा। नेक्स्ट सवाल है, इंडिया सेमीकंडक्टर मिशन किसने लॉन्च किया है? दिसंबर 2021 का करंट अफेयर है दोस्तों। इसका सही आंसर होगा सूचना प्रौद्योगिकी मंत्री अश्विनी वैष्णव ने इसको लॉन्च किया है। दोस्तों नेक्स्ट सवाल है, 2022 का Seth Modi international badminton tournament trophy किसने जीता? पीवी सिंधु ने जीता। पीवी सिंधु इसका सही आंसर होगा। और उप विजेता कौन रहे? मालविका बांसोद। नेक्स्ट सवाल है, भारत को कितने भौतिक भागों में बांटा गया है? तो भारत को दोस्तों 5 भौतिक भागों में बांटा गया है। नेक्स्ट सवाल है, वायु प्रदूषण के प्राकृतिक स्रोत क्या है? तो ज्वालामुखी, दावानल और हवा में उड़ने वाली धूल। नेक्स्ट सवाल है, भोपाल गैस त्रासदी के समय यूनियन कार्बाइड कंपनी के अध्यक्ष कौन था? तो वारेन मार्टिन एंडरसन इसका सही आंसर होगा। दोस्तों नेक्स्ट सवाल है, ईस्टर टोकरी किस धर्म से संबंधित है? तो ईस्टर टोकरी है ये ईसाई धर्म से संबंधित है। नेक्स्ट सवाल है, सबसे पहले नगर निगम किस प्रांत में लागू हुआ था? तो सबसे पहला दोस्तों 1688 में पूर्व प्रेसिडेंसी टाउन ऑफ मद्रास में दोस्तों, यानी जो चेन्नई में इसको लागू किया गया था।
इसके बाद दोस्तों 1726 में बम्बई और कोलकाता में इसी तरह इस नियम को गठन किया गया। नेक्स्ट सवाल, नीरज चोपड़ा ने भाला फेंक में स्वर्ण पदक किस ओलंपिक में जीता? तो टोक्यो ओलंपिक में जीता। 2022 में किसने बैडमिंटन का सैयद मोदी ट्रॉफी जीता है? पीवी सिंधु ने। भारतीय संविधान कितने देशों के स्रोत से मिलकर बना है? तो 10 देशों के स्रोत से मिलकर बना है। भारत ने 115 मिलियन डॉलर का लोन किससे लिया है? तो वर्ल्ड बैंक से लिया है दोस्तों। और नेक्स्ट सवाल, हिमालय की सबसे पूर्वी भाग कौन सी नदी निकलती है? तो ब्रह्मपुत्र निकलती है। नेक्स्ट सवाल है, पतंजलि ने किस बैंक के साथ 122 करोड़ का समझौता किया है? तो पंजाब नेशनल बैंक के साथ किया है 122 करोड़ का समझौता। दोस्तों नेक्स्ट सवाल है, ब्रह्मपुत्र की सहायक नदी कौन सी नहीं है? यह सवाल पूछा गया था। तो गंडक नदी दोस्तों ब्रह्मपुत्र की सहायक नदी नहीं है, इसका आंसर गंडक नदी हो जाएगा। और गंडक नदी ये गंगा का एक सहायक नदी है। नेक्स्ट दोस्तों है, देशबंधु चित्तरंजन दास का पेशा क्या था? तो इनका पेशा दोस्तों ये एक लॉयर थे यानी वकील थे। नेक्स्ट सवाल है, 20 रुपया का सालाना प्रीमियम पर कौन सा बीमा योजना चलता है? तो PMSBY यानी PM सुरक्षा बीमा योजना इसका सही आंसर होगा। 2022 का इंडियन ओपन बैडमिंटन में मेन सिंगल्स यानी पुरुष एकल का खिताब किसने जीता? तो लक्ष्य सेन ने जीता। दोस्तों नेक्स्ट सवाल है, क्या सबके लिए समान लागू होता है? इस तरह का सवाल पूछा गया था और आपके ऑप्शन में दिया गया था विधि द्वारा कानून, इसका सही आंसर होगा। नेक्स्ट सवाल है, राज्यसभा में अधिकतम सीटों की संख्या कितनी हो सकती है? तो 250 हो सकती है, 250 इसका सही आंसर होगा। संविधान के अनुच्छेद 80 में दोस्तों राज्यसभा के सदस्यों की अधिकतम संख्या 250 निर्धारित की गई है। नेक्स्ट सवाल है, जैन धर्म से संबंधित जल मंदिर का निर्माण किसने करवाया था? तो सही आंसर होगा किंग नंदीवर्धन, इसका सही आंसर होगा। कब दोस्तों? 528 बीसी में। और याद रखिए दोस्तों जल मंदिर ये कहाँ स्थित है? इसको वाटर टेम्पल कहते हैं दोस्तों, ये बिहार का पावापुरी में स्थित है। नेक्स्ट सवाल है, संघ की राजभाषा हिंदी किस अनुच्छेद में वर्णित है? तो दोस्तों ये अनुच्छेद 343 में वर्णित है। दोस्तों नेक्स्ट सवाल है, किसने दोस्तों मार्च 2022 में 8वीं बार जीता एशियाई बिलियर्ड्स खिताब? तो पंकज आडवाणी इसका सही आंसर होगा। और ये सवाल दोस्तों 18 august को भी पूछा गया था, लेकिन दोस्तों वहाँ क्या पूछा गया था, पंकज आडवाणी ने किसको हरा करके 8वीं बार जीता है एशियाई बिलियर्ड्स खिताब। दोस्तों नेक्स्ट सवाल, नरसिम्हा राव के समय विकास का LPG model किस पंचवर्षीय योजना से संबंधित है? तो सही आंसर होगा ये 8 यानी 8वां पंचवर्षीय योजना से संबंधित है। दोस्तों नेक्स्ट सवाल है, भारतीय एयरटेल ने 25 फरवरी 2022 को इंडस टावर्स में वोडाफोन की कितने प्रतिशत की एक समझौता पर हस्ताक्षर किया था, यानी कितने हिस्सेदारी खरीदने का हस्ताक्षर किया था? 4.7%। नेक्स्ट वाले, दक्षिण भारत में फसल कटाई से संबंधित कौन सा उत्सव मनाया जाता है? तो पोंगल दोस्तों मनाया जाता है तमिलनाडु में, ये सवाल पूछा गया था। और याद रखिए ओणम मनाया जाता है केरल में। नेक्स्ट सवाल है, भारतीय सेना ने दिसंबर 2021 में कौन सा in house messaging app launch किया? तो असिग्मा एप्लीकेशन इसका सही आंसर होगा। और असिग्मा एप्लीकेशन का जो फुल फॉर्म क्या है? Army secure indigenous messaging application. Next सवाल है, 1989 में पंचायती राज व्यवस्था के आधार पर किस समिति गठन किया गया? तो सही आंसर होगा पीके थुगन समिति गठन किया गया। ये नेक्स्ट सवाल नहीं है दोस्तों, ये डिटेल्स में है। पंचायती राज से जितने भी समितियां संबंधित हैं सभी को याद रखिए। जीबी के राव समिति 1985 में इसको बनाया गया था। LM Singhvi समिति दोस्तों 1987 में, बलवंत राय मेहता समिति 1956 में, अशोक मेहता समिति 1977 में। नेक्स्ट वाला दोस्तों, प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना शुरुआत कब हुई थी? तो 9 मई को दोस्तों हुई थी, 9 मई 2015 को। दोस्तों नेक्स्ट सवाल है कि किस प्रोटोकॉल का आयोजन किया गया था 1987 में जिसने दोस्तों CFCs को यानी क्लोरोफ्लोरोकार्बन को फेस आउट किया था? तो मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल इसका सही आंसर होगा। काफ़ी महत्वपूर्ण प्रोटोकॉल है दोस्तों, ये बार बार एग्जाम में पूछा जाता है, तो याद रखिए 1987 में। PDF section दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं, जिसमें कि Group D Exam Analysis लिखा हुआ है, यहाँ पे दोस्तों मिल जाएगा। यहाँ पे दोस्तों topic wise मिल जाएगा, साइंस का अलग से, जीके का अलग से। साइंस को भी दोस्तों 3 टॉपिक्स के मिल जाएगा, जैसे कि बायोलॉजी, केमिस्ट्री, फिजिक्स का अलग अलग से मिल जाएगा। और साथ साथ दोस्तों यहाँ पे जितने भी जिस जिस टॉपिक से सबसे ज़्यादा सवाल पूछे जा रहे हैं, चाहे वो करंट अफेयर का हो गया, स्टैटिक जीके का हो गया, सभी का PDF दोस्तों यहाँ ऊपर मिल जाएगा। और सभी का क्विज दोस्तों क्विज सेक्शन में मिल जाएगा। क्विज सेक्शन को दोस्तों ज़्यादा इंपॉर्टेंस दीजिए, क्योंकि दोस्तों यहाँ ही सब कुछ याद होते हैं और क्विज से ही दोस्तों ज़्यादा कॉन्फिडेंस आएगा। सभी टॉपिक को दोस्तों फॉर्मेट में यहाँ पे डाला गया है। करंट अफेयर का सेक्शन में दोस्तों पूरे 2500 सवाल हैं, सभी को एक बार प्रैक्टिस कर लीजिएगा। 2021 का august महीने से लेकर के जुलाई महीने तक दोस्तों सारे करंट अफेयर के क्वेश्चन हैं, इसी से ही सारे सवाल पूछे जा रहे हैं। और topic wise सेक्शन में भी दोस्तों देख सकते हैं सभी टॉपिक को शामिल किया गया है। और आगे आने वाले शिफ्ट में दोस्तों जिस जिस टॉपिक से सवाल पूछे जाएंगे सभी टॉपिक को यहाँ पे शामिल किया जाएगा, तो जरूर डाउनलोड कर लीजिए। इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है। तो यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों ये 22 august के सारे शिफ्ट यानी तीनों शिफ्ट के 60 क्वेश्चन हैं यहाँ पे। तो पहला सवाल है, छोटा नागपुर पठार ये किस राज्य में स्थित है? जो आपके ऑप्शन में दिया गया था झारखंड राज्य में स्थित है। छोटा नागपुर प्लेटो का दोस्तों जो सबसे बड़ा भाग है वो झारखंड राज्य में है और कुछ भाग दोस्तों बिहार, उड़ीसा, वेस्ट बंगाल यानी पश्चिम बंगाल एंड छत्तीसगढ़ में है। नेक्स्ट सवाल है, सिंधु दर्शन फेस्टिवल किस यूनियन टेरिटरी में आयोजित होता है? तो लेह में होता है दोस्तों, लेह लद्दाख में होता है। ये आपके ऑप्शन में भी दिया गया था। और ये कब मनाया जाता है? गुरु पूर्णिमा के दिन मनाया जाता है। और किस महीने में? जून महीने में मनाया जाता है, फुल मून डे पर। नेक्स्ट सवाल है दोस्तों, राष्ट्रमंडल खेल 2022 में भारत के ध्वजवाहक कौन थे?
तो कौन थे दोस्तों? मनप्रीत सिंह एंड PV Sindhu थे फ्लैग बियरर 2022 का कॉमनवेल्थ गेम में। 2022 का कॉमनवेल्थ गेम दोस्तों इस august महीने का ही करंट अफेयर है, ये august 8 को ये समाप्त हुआ था। तो दोस्तों सवाल जो पूछे जा रहे हैं इस महीने का करंट अफेयर्स भी पूछे गए हैं। GK Kraze application में जुलाई 2021 से लेकर के august 2022 का कंप्लीट करंट अफेयर को अपडेट किया गया है, topic wise update किया गया है, क्विज के फॉर्मेट में भी अपडेट किया गया है। तो सभी को जरूर इसलिए प्रैक्टिस कर लीजिएगा, ये सारे के सारे वहाँ पे आपको मिल जाएंगे। करंट अफेयर के जितने भी सवाल पूछे जा रहे हैं दोस्तों 95% सिर्फ GK Kraze application से ही पूछे जा रहे हैं। तो नेक्स्ट सवाल देखते हैं, किस राज्य सरकार ने गोंड जनजाति को ST में शामिल किया? तो उत्तर प्रदेश राज्य सरकार ने, ये इसका सही आंसर होगा। GST कब लागू हुआ था? GST दोस्तों ये कब लागू हुआ था? 1 जुलाई 2017 को लागू हुआ था। और दोस्तों इसको 101वें संशोधन में कार्यान्वयन किया गया था। नेक्स्ट सवाल दोस्तों, 15वें वित्त आयोग के अध्यक्ष कौन है? ये सवाल दोस्तों आज 23 august को भी रिपीट हुआ है, ये 22 august को भी पूछा गया था। तो 15वें वित्त आयोग के अध्यक्ष कौन है? NK Singh है। और याद रखिए 14वें वित्त आयोग के अध्यक्ष कौन थे? YV Reddy थे। और पहले वित्त आयोग के दोस्तों अध्यक्ष कौन थे, जो कि 1952 से 1957 तक KC Niyogi थे। और वित्त आयोग दोस्तों किस अनुच्छेद में आता है? अनुच्छेद 280 में आता है। नेक्स्ट सवाल है, ग्राम पंचायतों का संगठन किस अनुच्छेद में वर्णित है? तो ये अनुच्छेद 40 में वर्णित है ग्राम पंचायतों का गठन। प्रोफेसर PC Mahalanobis किसकी स्थापना की थी? तो इंडियन स्टैटिस्टिकल इंस्टीट्यूट का स्थापना किए थे। कब दोस्तों? 17 दिसंबर 1931 को। चौरी चौरा कांड कब हुआ था? चौरी चौरा कांड दोस्तों कब हुआ था? ये 4 फरवरी 1922 में हुआ था। कहाँ पे हुआ था दोस्तों? उत्तर प्रदेश का गोरखपुर जिले में। नेक्स्ट सवाल है, मार्च 2022 तक भारत के CJI यानी चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया मुख्य न्यायाधीश कौन है? तो NV Ramana इसका सही आंसर होगा। और 28 august 2022 के बाद दोस्तों कौन बन जाएंगे? UU Lalit हमारे भारत के 49वें चीफ जस्टिस बन जाएंगे। नेक्स्ट सवाल है, भारत की पहली पारा बैडमिंटन अकादमी कहाँ स्थापित की गई है? तो लखनऊ में स्थापित की गई है, लखनऊ से आंसर होगा। अनुच्छेद 12 से 35 दोस्तों 21 भाग में आते हैं, तो ये भाग 3 में आते हैं, याद रखिए। और संविधान में अनुच्छेद 12 से 35 दोस्तों मौलिक अधिकारों से संबंधित है। चलिए नेक्स्ट सवाल देखते हैं दोस्तों, जून 2022 में भारत में कितनी शास्त्रीय भाषाएं हैं? तो 6 शास्त्रीय भाषाएं दोस्तों, तमिल, संस्कृत, कन्नड़, तेलुगु, मलयालम एंड ओडिया भाषा। नेक्स्ट सवाल है, पंचायती राज संविधान के किस भाग में है? तो भाग 9 में दोस्तों है पंचायती राज। नेक्स्ट सवाल है, पराक्रम दिवस दोस्तों ये किसकी जयंती के लिए मनाया जाता है? सुभाष चंद्र बोस की जयंती के लिए मनाया जाता है। और कब मनाया जाता है? 23 जनवरी को मनाया जाता है। नेक्स्ट सवाल है, बौद्ध धर्म से संबंधित ग्रंथ कौन सा है? तो त्रिपिटक दोस्तों बौद्ध धर्म से संबंधित ग्रंथ है, याद रखिए। नेक्स्ट सवाल है, मेघालय का गारो जनजाति का फेस्टिवल कौन सा है? तो वंगला दोस्तों ये गारो जनजाति का फेस्टिवल है। नवंबर के महीने में दोस्तों फसल कटाई से संबंधित ये उत्सव मनाया जाता है।
नेक्स्ट सवाल है, भारत का पहला ग्राफीन नवाचार केंद्र किस राज्य में स्थापित किया जाएगा? तो केरल राज्य में दोस्तों इसका सही आंसर होगा। केरल सरकार ने घोषणा की है कि देश का पहला ग्राफीन नवाचार केंद्र यानी ग्राफीन इनोवेशन सेंटर केरल के त्रिशूर में स्थापित किया जाएगा। नेक्स्ट सवाल है, 2022 का world athletic race walking team championship कहाँ आयोजित हुई? तो सही आंसर होगा दोस्तों ओमान का मस्काट में ये आयोजित हुई। भारतीय महिला की टीम जो है इनको दोस्तों कौन सा पदक मिला? कांस्य पदक मिला, याद रखिए। नेक्स्ट सवाल है, जनवरी 2022 में मुंबई, पुणे, नवी मुंबई में कौन सा खेल आयोजित हुआ? तो दोस्तों 2022 का AFC women's Asia cup आयोजित हुआ। और ये जो कप है दोस्तों ये किस खेल से संबंधित है? ये फुटबॉल खेल से संबंधित है। इसमें चैंपियन कौन रहा? चाइना PR team. और रनर्स अप कौन रहा? South Korea team. Next सवाल है, महिलाओं और बच्चों के लिए वन स्टॉप सपोर्ट सेंटर ये जो योजना है ये किस राज्य का योजना है? ये तेलंगाना राज्य का योजना है, तेलंगाना इसका सही आंसर होगा। दोस्तों नेक्स्ट सवाल है, विज्ञान और इंजीनियरिंग क्षेत्र में पद्म भूषण 2022 का पुरस्कार किसे दिया गया? तो इसका सही आंसर होगा श्री संजय राजाराम को दिया गया, मरणोपरांत दोस्तों दिया गया है। और किस फील्ड में? विज्ञान और प्रौद्योगिकी के फील्ड में। किस देश से हैं दोस्तों ये? मेक्सिको देश से हैं। नेक्स्ट सवाल है, केंद्रीय भारतीय भाषा संस्थान कहाँ स्थित है? इसका मुख्यालय कहाँ स्थित है? मैसूर में दोस्तों स्थित है। इसको जो स्थापित किया गया था 17 जुलाई 1969 को किया गया था। नेक्स्ट सवाल है, राजा राममोहन राय की मृत्यु के बाद ब्रह्म समाज की गतिविधियों को किसने जारी रखा? तो देवेंद्रनाथ टैगोर एंड केशव चंद्र सेन ने जारी रखा। और ब्रह्म समाज का दोस्तों स्थापना कब किए थे? राजा राममोहन राय 1828 में किए थे। नेक्स्ट सवाल है, राज्य प्रमुख को विधि संबंधी सलाह देने का कार्य कौन करता है? तो राज्य प्रमुख को दोस्तों विधि संबंधी सलाह कौन देता है? महाधिवक्ता यानी सोलिसिटर जनरल, इसका सही आंसर होगा। जैसे कि दोस्तों देश में अटॉर्नी जनरल होता है, उसी तरह राज्य में दोस्तों महाधिवक्ता होता है यानी सोलिसिटर जनरल होता है। तो ये दोस्तों अनुच्छेद 165 में इसको वर्णित किया गया है, राज्यपाल द्वारा महाधिवक्ता की नियुक्ति की जाएगी, इस अनुच्छेद में ये वर्णित किया गया है। दोस्तों नेक्स्ट सवाल है, 11वीं अनुसूची में कितने विषय हैं? तो 29 विषय हैं। 73वें संविधान संशोधन में दोस्तों 11वीं अनुसूची को जोड़ा गया था और इसमें दोस्तों 29 विषय रखा गया है। और 12वीं अनुसूची में कितने विषय हैं? 18 विषय हैं, इसको याद रखिए। नेक्स्ट सवाल है, सरकार की एक प्रणाली है जिसमें एक ही क्षेत्र पर सरकार के दो स्तरों का नियंत्रण होता है, तो उस प्रणाली को क्या कहते हैं? फेडरलिज्म यानी संघवाद कहते हैं, ये सवाल पूछा गया था। नेक्स्ट सवाल है, कौन सा जलधारा समुद्र में गर्मी उत्पन्न करती है? तो एल नीनो जलधारा दोस्तों ये गर्मी उत्पन्न करती है समुद्र में। ये प्रशांत महासागर का दोस्तों एक गर्म जलधारा है। नेक्स्ट सवाल है, 100 दिन का रोजगार किस योजना में दिया जाता है? तो महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी योजना में दिया जाता है 100 दिन का रोजगार। और इसको MG NREGA यानी मनरेगा भी कहते हैं दोस्तों। ये 25 august 2005 में इस अधिनियम को पारित किया गया था और उस समय प्रधानमंत्री कौन थे? मनमोहन सिंह।
नेक्स्ट सवाल है, क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक किस वर्ष के अधिनियम द्वारा बनाया गया? यानी रीजनल रूरल बैंक दोस्तों ये किस एक्ट के तहत बनाया गया? दोस्तों क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक अधिनियम एक्ट 1976 के तहत इसको बनाया गया। इसका जो स्थापना दोस्तों हुआ था 2 अक्टूबर 1975 में हुआ था। नेक्स्ट सवाल है, मध्य प्रदेश में परंपरागत वर्षा जल संग्रहण का विधि को क्या कहते हैं? तो बंदिश विधि कहते हैं। दोस्तों नेक्स्ट सवाल है, लिविंग रूट ब्रिज ये किस राज्य में स्थित है? ये मेघालय राज्य में स्थित है दोस्तों। अभी हाल ही में इसको यूनेस्को के लिए, यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट के लिए भी इसको अप्लाई किया गया है। लिविंग रूट ऑफ ब्रिज ये मेघालय में स्थित है, काफ़ी फेमस है। दोस्तों नेक्स्ट सवाल है, मिजोरम राज्य का पहला खुले में शौच मुक्त यानी ओपन डेफिकेशन फ्री प्लस गांव कौन बन गया है? तो साउंड माओबांग इसका सही आंसर होगा। नेक्स्ट सवाल पूछा गया था, किस विभाग ने देश का प्रथम वन हेल्थ कॉन्सोर्टियम यानी एकल स्वास्थ्य संघ विमोचित किया है? तो किस विभाग ने? विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी मंत्रालय के जैव प्रौद्योगिकी विभाग ने। नेक्स्ट सवाल दोस्तों पूछा गया था, उपभोक्ता सशक्तिकरण सप्ताह 2022 कब मनाया गया? तो सही आंसर होगा 14 से 20 मार्च दोस्तों मनाया गया उपभोक्ता सशक्तिकरण सप्ताह। नेक्स्ट सवाल है कि किस राज्य में दोस्तों ये जो सागा दवा नामक फेस्टिवल है, जो उत्सव है, मनाया जाता है? तो सिक्किम राज्य में मनाया जाता है। ये सिक्किमिस बुद्धिस्ट का दोस्तों एक फेमस त्यौहार है, ये बुद्ध धर्म से संबंधित त्यौहार है और इसको ट्रिपल ब्लेस फेस्टिवल भी कहा जाता है। दोस्तों नेक्स्ट सवाल है, त्रिपुरा ने कौन सा कोकबोरक दिवस 2022 मनाया? 2022 में मनाया तो कौन सा दोस्तों? 44वां इसका सही आंसर होगा। 19 जनवरी 2022 को 44वें कोकबोरक दिवस के रूप में मनाया गया दोस्तों, कहाँ पे? त्रिपुरा में। नेक्स्ट सवाल है, 1969 में कितनी प्राइवेट बैंकों को राष्ट्रीयकरण किया गया? तो 14 बैंक इसका सही आंसर होगा। 19 जुलाई 1969 को दोस्तों किसने? इंदिरा गांधी ने 14 बैंकों को राष्ट्रीयकरण करने का कानून पारित किया था। नेक्स्ट सवाल है, झारखंड की GUA mines में किस खनिज का उत्पादन होता है? तो आयरन का यानी लोहे का उत्पादन होता है, लोहा इसका सही आंसर होगा। नेक्स्ट सवाल है, अटल पेंशन योजना का आयु सीमा क्या होगा? 18 से 40 वर्ष तक। 2015 में दोस्तों इसको लागू किया गया था ये योजना। इस योजना का जो फायदा 18 से 40 वर्ष का कोई भी भारतीय नागरिक लाभ उठा सकता है। नेक्स्ट सवाल है दोस्तों, ईसाई धर्म का पवित्र ग्रंथ क्या है? तो बाइबल इसका सही आंसर होगा। सेकेंड पारा शूटिंग चैंपियनशिप 2022 कहाँ आयोजित हुआ? तो इसका सही आंसर होगा नई दिल्ली में आयोजित हुआ second para shooting national para shooting championship. दोस्तों नेक्स्ट सवाल है, किस राज्य सरकार ने पहली बार अपनी वार्षिक वित्तीय योजना के हिस्से के रूप में बाल बजट को पेश किया? तो मध्य प्रदेश राज्य सरकार इसका सही आंसर होगा। बहुत ही रिसेंट करंट अफेयर है दोस्तों, ये आपको हमारा मार्च का करंट अफेयर में मिल जाएगा। नेक्स्ट सवाल है, 2022 का ICC under 19 cricket world cup का उप विजेता टीम कौन रहा? तो इंग्लैंड टीम दोस्तों रहा उप विजेता टीम। तो ये कहाँ पे हुआ था? ये जो under 19 cricket world cup West Indies में हुआ था। और दोस्तों याद रखिए कि इस टीम ने जीता है, भारत टीम ने जीता है।
नेक्स्ट सवाल है दोस्तों, मौलिक कर्तव्य यानी फंडामेंटल ड्यूटीज ये किस समिति की सिफारिश पर जोड़े गए हैं? तो सरदार स्वर्ण सिंह समिति के सिफारिश पर जोड़े गए हैं। याद रखिए ये 42 संशोधन में जो 1976 में हुआ था, इसमें दोस्तों मौलिक कर्तव्यों को जोड़े गए हैं। और इसे दोस्तों रूस का संविधान से लिया गया है। इसका जो स्रोत है रूस का संविधान और भारतीय संविधान का अनुच्छेद 51A में दोस्तों इसको रखा गया है। फंडामेंटल ड्यूटी से दोस्तों 2-3 सवाल अब तक पूछे जा चुके हैं। नेक्स्ट सवाल है, कौन सा स्थान बौद्ध धर्म से संबंधित नहीं है? तो सारनाथ, बोधगया, कुशीनगर ये सारे के सारे बौद्ध धर्म से संबंधित हैं। ग्वालियर जो है दोस्तों ये संबंधित नहीं है। नेक्स्ट सवाल है, जियोमॉर्फोलॉजी में किसका अध्ययन किया जाता है? तो भू आकृतियों का अध्ययन किया जाता है जियोमॉर्फोलॉजी में। दोस्तों नेक्स्ट सवाल है, उद्यमिता को सक्षम करने के लिए दलित बंधु योजना किस राज्य से संबंधित है? तो तेलंगाना राज्य से दोस्तों संबंधित है। इस योजना के तहत दोस्तों दलित परिवारों को बिना किसी बैंक गारंटी के 10 लाख रुपए का वित्तीय सहायता दिया जाएगा। नेक्स्ट सवाल है दोस्तों, मार्च 2022 में न्यू बैंक एवेल फाइनेंस का अधिग्रहण करने के लिए किसने एक समझौते पर हस्ताक्षर किया? तो ओला ने दोस्तों किया है, ओला कंपनी, सही आंसर होगा। सेंट कैथेड्रल चर्च दोस्तों ये कहाँ स्थित है? ये गोवा में स्थित है। इसी तरह के कुछ महत्वपूर्ण चर्च हैं दोस्तों, याद रखिए। सांता क्रूज बेसिलिका चर्च दोस्तों केरला में स्थित है। रिस मैंगोस चर्च दोस्तों गोवा में स्थित है। फ्रांसिस चर्च ये केरला में स्थित है। बासिलिका ऑफ बोम चर्च ये जो चर्च है गोवा में स्थित है। तो यहाँ पे दोस्तों हमारे खत्म होते हैं 22 august के सारे के सारे सवाल। अब चलिए दोस्तों 17-18 august के सारे सवाल को एक बार स्पीड रिवीजन कर लेते हैं, सारे जीके सवाल को। तो पहला सवाल दोस्तों पूछा गया था और इसके बाद दोस्तों 23 august के डिस्कस करेंगे। तो पहला सवाल दोस्तों पूछा गया था, बंधन बैंक का स्थापना कब हुआ था? तो दोस्तों ये 2001 में हुआ था। आपका विकीपीडिया में दोस्तों 2015 में दिया गया है, तो ठीक से डिटेल्स में इसका पढ़ लीजिएगा। 2001 में दोस्तों ये आपका ऑप्शन में भी दिया गया था। तो हेडक्वार्टर इसका कोलकाता में स्थित है, वेस्ट बंगाल का कलकत्ता में। अभी वर्तमान में अनूप कुमार सिन्हा इसके चेयरमैन हैं। नेक्स्ट दोस्तों, राधा कृष्णा मिशन का स्थापना किसने की थी? तो राधा कृष्णा मिशन का स्थापना स्वामी विवेकानंद ने की थी। पीएनबी का विलय किस बैंक के साथ दोस्तों हुआ है? Oriental Bank of Commerce and United Bank of India के साथ हुआ है। नेक्स्ट सवाल है, आर्टिकल 243E ये किससे संबंधित है? ये पंचायत से संबंधित है। नेक्स्ट सवाल दोस्तों है, फर्स्ट रिपब्लिक डे भारत का प्रथम गणतंत्र दिवस कब मनाया गया था? जनवरी 26 1950 को मनाया गया था। त्रिपुरा का भाषा कौन सी है? बंगाली एंड कोकबोरोक ये त्रिपुरा की भाषा है। फर्स्ट मारुति सुजुकी 800 कब लॉन्च किया गया था? तो 14 दिसंबर 1983 को लॉन्च किया गया था। नेक्स्ट सवाल है करंट अफेयर का, IQAir 2021 की विश्व वायु गुणवत्ता रिपोर्ट के अनुसार दुनिया के सबसे प्रदूषित राजधानी शहर कौन सा है? तो हमारा दिल्ली है। नेक्स्ट दोस्तों है, देखिए ये सवाल ही रिपीट हुआ था 22-23 के august में।
तो चर्च को यहाँ पे जो कॉलम मैचिंग करना है, तो देखिए बेसिलिया ऑफ बॉम जीसस ये जो है दोस्तों ये गोवा में है। सांता क्रूज बेसिलिका ये केरल में है। फ्रांसिस चर्च दोस्तों ये केरल में है। तो कैथरीन चर्च गोवा में है। तो सभी चर्च को दोस्तों याद रखिए कौन से शहर में है, कौन से राज्यों में है। नेक्स्ट सवाल दोस्तों है, सिडबी बैंक का मुख्यालय कहाँ स्थित है? लखनऊ में दोस्तों स्थित है। सिडबी का फुल फॉर्म होता है small industries development bank of India. इसका स्थापना 2 अप्रैल 1990 को हुआ था। दोस्तों नेक्स्ट सवाल है, AVGC centre of excellence launch करने वाला भारत का पहला राज्य कौन सा बन गया है? तो कर्नाटक दोस्तों बन गया है। AVGC का जो फुल फॉर्म होता है। 2022 का national games of India Gujarat के कितने शहरों में दोस्तों ये खेला गया? तो सही आंसर होगा 6 शहरों में, अहमदाबाद, गांधीनगर, सूरत, वडोदरा, राजकोट एंड भावनगर। नेक्स्ट सवाल है, नदी बिशप कैसे बनाती हैं? तो सही आंसर होगा दोस्तों टेढ़े मेढ़े रास्तों से होकर के बहने पर ये नदी बिशप बनाते हैं। इसको रिवर रिवुलेट इसको दोस्तों कहा जाता है। नेक्स्ट सवाल है, कौन सा कथन चिपको आंदोलन से संबंधित नहीं है? दोस्तों ये एक हिंसावादी आंदोलन था, ये सरासर गलत है। नेक्स्ट सवाल है, भारतीय संविधान में कितने भाग और कितने अनुसूची हैं? तो 25 भाग हैं, 12 अनुसूची हैं और कितने अनुच्छेद हैं? 470 अनुच्छेद हैं। और दोस्तों संविधान का जब प्रारंभ हुआ तो 22 भाग थे, 395 अनुच्छेद थे और 8 अनुसूचियां थे। नेक्स्ट सवाल दोस्तों है, बांध पुनर्वास और सुधार परियोजना कब लागू की गई थी? तो 2021 का अप्रैल महीने में इसको लागू की गई थी। तो दोस्तों नेक्स्ट सवाल है, इंडिया का वर्ल्ड का एरिया से कितना प्रतिशत होगा, यानी area of India with respect to world कितना प्रतिशत होगा? तो दोस्तों 2.4% ही होगा। और इंडिया दोस्तों 7 लार्जेस्ट कंट्री है वर्ल्ड का। तमन्ना का फुल फॉर्म क्या है? Try and measure aptitude and natural abilities, इसका सही आंसर होगा। नेक्स्ट सवाल है, किस अनुच्छेद के तहत भारत के प्रधानमंत्री का कर्तव्य होगा कि संघ के मामलों के प्रशासन और कानून के प्रस्तावों से संबंधित मंत्रिपरिषद के सभी निर्णयों को दोस्तों राष्ट्रपति को सूचित करें? तो दोस्तों ये भारत का संविधान का अनुच्छेद 78 में वर्णित किया गया है, ये सवाल पूछा गया था। दोस्तों नेक्स्ट सवाल है, मार्च 2022 तक chief election commissioner of India कौन थे? तो सही आंसर क्या हुआ दोस्तों? सुशील चंद्रा थे मई 2022 तक। अभी वर्तमान में कौन है? राजीव कुमार हैं। नेक्स्ट सवाल है, भारत सरकार ने 1 फरवरी 2022 में वित्त मंत्रालय के व्यय विभाग के तहत दोस्तों लेखा महानियंत्रक का अतिरिक्त प्रभार संभालने के लिए किसको नियुक्त किया? तो सोनाली सिंह को दोस्तों नियुक्त किया, इसका सही आंसर होगा। 75वां संतोष ट्रॉफी किसने जीता है? सही आंसर होगा केरल टीम ने जीता है। किसको हरा करके? पश्चिम बंगाल को हरा करके। संतोष ट्रॉफी किससे संबंधित है? फुटबॉल से संबंधित है। विजय हजारे ट्रॉफी दोस्तों अभी हाल ही में जो हुआ था किसने जीता है? हिमाचल प्रदेश। रणजी ट्रॉफी किसने जीता है? मध्य प्रदेश ने जीता है। 2022 का ऑल इंग्लैंड ओपन ये दोस्तों इसमें सिल्वर मेडल किसने जीता है, सवाल पूछा गया था। हमारा भारत के लक्ष्य सेन ने जीता है और गोल्ड मेडल विक्टर एक्सेल्सन ने जीता है।
नेक्स्ट सवाल है, एशियाटिक लायन सर्वाधिक कहाँ पाए जाते हैं? तो गुजरात के गिर फॉरेस्ट में पाए जाते हैं। नेक्स्ट सवाल है, लाल सागौन, शीशम, कुसुम ये किस वन के उदाहरण हैं? तो उष्णकटिबंधीय आर्द्र पर्णपाती वन के उदाहरण हैं। नेक्स्ट सवाल है, इनमें से राजा मोहन राय की नेक्स्ट सवाल है, इनमें से राजा राममोहन राय ने किसकी स्थापना की थी? तो आत्मीय सभा की स्थापना की थी। कब दोस्तों? 1814 में दोस्तों किए थे। नेक्स्ट सवाल है, आय में परिवर्तन के कारण बचत में परिवर्तन का अनुपात को क्या कहते हैं? तो सीमांत बचत प्रवृत्ति कहते हैं। नेक्स्ट सवाल है दोस्तों, नीति आयोग के गरीबी सूचकांक 2021 के अनुसार सबसे गरीब राज्य कौन रहा? तो बिहार दोस्तों सबसे गरीब राज्य है, दूसरे पोजीशन में झारखंड, तीसरे पोजीशन पर है उत्तर प्रदेश। नेक्स्ट सवाल है, मुगल काल का फर्स्ट प्लान सिटी दोस्तों क्या था? फतेहपुर सिकरी, जिसको कि अकबर द्वारा बनाया गया। इसको दोस्तों 1986 में यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट के द्वारा इनका जो लिस्ट में सम्मिलित किया गया। नेक्स्ट वाले, प्राण और दैहिक स्वतंत्रता का संरक्षण 21 अनुच्छेद में वर्णित है, तो अनुच्छेद 21 में दोस्तों ये वर्णित है। नेक्स्ट वाले दोस्तों, भारत के किस राज्य में पंचायती राज व्यवस्था मौजूद नहीं है? तो दोस्तों ये नागालैंड राज्य में, मिजोरम राज्य में और मेघालय राज्य में पंचायती राज व्यवस्था अभी भी मौजूद नहीं है और एक केंद्र शासित प्रदेश में भी दोस्तों ये मौजूद नहीं है, दिल्ली में। नेक्स्ट वाले, जनवरी 2022 के अनुसार दुनिया में खीरे का बड़ा निर्यातक देश, तो भारत दोस्तों इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट दोस्तों, नेक्स्ट सवाल है, राजभाषा एक्ट ये कब लागू हुआ था? सही आंसर होगा दोस्तों ये अधिनियम 1963 में लागू हुआ था। नेक्स्ट सवाल है, जियो पारसी योजना कितनी सहायता राशि दी जाती है? इस योजना के तहत 8 लाख रुपए की सहायता राशि दी जाती है। नेक्स्ट सवाल है, भारत का पहला बायोमास आधारित हाइड्रोजन संयंत्र मध्य प्रदेश में कहाँ स्थापित हुआ है? मध्य प्रदेश का खंडवा जिले में दोस्तों ये स्थापित हुआ है। नेक्स्ट सवाल दोस्तों पूछा गया था, 1950 में भारत में मुख्य न्यायाधीश के अलावा अन्य न्यायाधीश कितने थे? तो 7 अन्य न्यायाधीश थे, 7 इसका सही आंसर होगा। अभी वर्तमान में 34 दोस्तों जजेस हैं चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया को मिलाकर के। दोस्तों नेक्स्ट सवाल है, इस्लाम धर्म के संस्थापक कौन थे? तो सही आंसर होगा हजरत मोहम्मद थे। मैंग्रोव वन दोस्तों ये भारत में कहाँ पाया जाता है? पश्चिम बंगाल में पाया जाता है। नेक्स्ट सवाल है, 8वें अनुसूची में कितनी भाषा है? तो सही आंसर क्या होगा दोस्तों? टोटल 22 भाषाएं हैं और शुरू में कितने थे? 14 थे। 1967 में दोस्तों सिंधी भाषा को जोड़ा गया। 1992 में दोस्तों कोंकणी, मणिपुरी और नेपाली भाषा को जोड़ा गया। 2003 में बोडो, डोगरी, मैथिली, संथाली को जोड़ा गया। नेक्स्ट सवाल है, पोंगल दोस्तों ये जो पोंगल पर्व में किसका पूजा किया जाता है? किस भगवान का? सूर्य भगवान का पूजा किया जाता है। दोस्तों नेक्स्ट सवाल है, भारत 2010 से 2020 के बीच वन क्षेत्र में औसत वार्षिक शुद्ध लाभ में विश्व स्तर पर किस स्थान पर रहा? तो थर्ड स्थान पर रहा।
नेक्स्ट सवाल है कि किसने दोस्तों world economic outlook report publish करता है? तो इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड करता है। नेक्स्ट सवाल है, पंचायतों का गठन किस संविधान संशोधन के तहत हुआ? तो 73वें संविधान संशोधन के तहत हुआ। नेक्स्ट सवाल है, निम्न में से किसका नियंत्रण वित्त बजट में नहीं है? तो दोस्तों साख नियंत्रण का यानी क्रेडिट कंट्रोल का नियंत्रण नहीं है। नेक्स्ट सवाल है, अनुच्छेद 51A में क्या है? तो मौलिक कर्तव्य दोस्तों अनुच्छेद 51 में है, यानी फंडामेंटल ड्यूटीज है। नेक्स्ट सवाल है, पंकज आडवाणी ने 19वीं एशियाई यूपी बिलियर्ड्स चैंपियनशिप 2022 में किसको हरा करके अपना 41th title जीता है? तो ध्रुव सिटवाला को दोस्तों हरा करके, याद रखिए। नेक्स्ट सवाल है, किस राज्य के मुख्यमंत्री वायु स्वास्थ्य सेवा लॉन्च किए हैं? तो ओडिशा के मुख्यमंत्री लॉन्च किए हैं, ये योजना है। नेक्स्ट सवाल है, भूतापीय पावर प्लांट ये कहाँ पर स्थित है? हिमाचल प्रदेश में दोस्तों स्थित है। दोस्तों नेक्स्ट सवाल है, विधवा पुनर्विवाह अधिनियम समय भारत का गवर्नर जनरल कौन था? तो लॉर्ड कैनिंग से आंसर होगा। विधवा पुनर्विवाह अधिनियम 1856 में जारी किया गया था। नेक्स्ट सवाल है, भारत और किस देश के राजनीतिक संबंधों की 30वीं वर्षगांठ को आकार देने के लिए एक स्मारक लोगों का शुभारंभ किया गया है? तो किस देश ने दोस्तों, किस देश के साथ? इजराइल देश के साथ। दोस्तों नेक्स्ट सवाल है, मिशन इंद्रधनुष 4.0 में प्रथम चरण में कितने राज्यों को शामिल किया गया था? 11 राज्यों को, इसका सही आंसर होगा। नेक्स्ट सवाल है, किसके प्रयासों ने 1929 में सती प्रथा का अंत किया? तो राजा राममोहन राय के प्रयासों ने। नेक्स्ट सवाल है, मैंगो शावर आम वर्षा दोस्तों कब होती है? ये ग्रीष्म ऋतु में होती है। रेयर डिजीज डे कब मनाया जाता है? 28 फरवरी को मनाया जाता है। इसका थीम क्या था? Share your colours. Upanishad में दोस्तों उप का अर्थ क्या होता है? निकट या समीप। नेक्स्ट सवाल है, steel authority of India limited यानी सेल का स्थापना कब हुआ था? तो 19 जनवरी 1954 में हुआ था। इसके अध्यक्ष कौन है? सोमा मंडल। नेक्स्ट सवाल है, गोसी खुर्द इरिगेशन प्रोजेक्ट ये किस राज्य का प्रोजेक्ट है? महाराष्ट्र का प्रोजेक्ट है। नेक्स्ट सवाल है, भारत का संविधान संविधान सभा द्वारा कब पारित हुआ? तो 26 नवंबर 1949 को पारित हुआ। नेक्स्ट सवाल है, 14th international olympiad on astronomy and astrophysics यानी IOAA, ये दोस्तों भारत, इसमें भारत को कितने गोल्ड मेडल मिले? 4 स्वर्ण पदक मिले। पद्मश्री अवार्ड 2022 किस पैराशूटर को दिया गया? अवनी लेखरा को दिया गया। नेक्स्ट सवाल है, प्रधानमंत्री श्रम योगी मानधन योजना के अंतर्गत केंद्र सरकार कितना योगदान कर रही है? तो 50% का योगदान कर रही है। नेक्स्ट सवाल है, देश के अटॉर्नी जनरल के के वेणुगोपाल को उनका जो कार्यकाल एक वर्ष के लिए कब बढ़ाया गया? तो 30 जून 2021 में बढ़ाया गया।
नेक्स्ट सवाल है, मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार 2021 पारा शूटिंग में किसे दिया गया? तो मनीष नरवाल को दिया गया। इनमें से कौन सा डायरेक्ट टैक्स नहीं है? दोस्तों एक्साइज टैक्स जो है ये डायरेक्ट टैक्स नहीं है। नेक्स्ट सवाल है, पंचायत राज संस्था को संवैधानिक मान्यता किस संविधान संशोधन में दी गई है? तो 73वां संविधान संशोधन में दी गई थी, तो 1993 में इसको पारित किया गया था। नेक्स्ट सवाल है, आरबीआई ने 2022 में किस बैंक पर नया अकाउंट खोलने पर प्रतिबंध लगाया? तो पेटीएम पेमेंट बैंक पर। नेक्स्ट सवाल है, 2011 की जनगणना के अनुसार 8.3% कौन सी भाषा मातृभाषा के रूप में बोली जाती है? तो बांग्ला भाषा इसका सही आंसर होगा। नेक्स्ट सवाल है, बाबा सोहन सिंह बखना ये किस पार्टी के प्रथम अध्यक्ष थे? तो घादर पार्टी के प्रथम अध्यक्ष थे। किस राज्य ने open air classroom programme Pare Shikhalaya launch किया है? तो पश्चिम बंगाल ने किया है। नेक्स्ट दोस्तों पूछा गया था कोपरा का फुल फॉर्म क्या है? Consumer protection act. और अनुच्छेद 279AA किससे संबंधित है? जीएसटी से। इंडिया म्यूजियम एक्ट कब लागू हुआ था? 1910 में दोस्तों, 1910 में ये लागू हुआ था। नेक्स्ट है दोस्तों आर्टिकल 51A ये किससे संबंधित है, सॉरी किस भाग में आता है सवाल पूछा गया था। तो पार्ट 4A में आता है। भारत की राष्ट्रीय आय को सबसे पहले किसके द्वारा मापा गया था? तो दादा भाई नारोजी के द्वारा मापा गया था। आर्टिकल 279A ये किस चीज़ से संबंधित है? तो सही आंसर होगा जीएसटी से दोस्तों ये संबंधित है। नेक्स्ट सवाल है, माउसिन राम किस पहाड़ी की तरफ है? तो ये खासी पहाड़ी की तरफ है। सही आंसर इसका हो जाएगा खासी पहाड़ी। नेक्स्ट सवाल है, नवरोज त्यौहार किनके द्वारा मनाया जाता है? तो नवरोज त्यौहार दोस्तों ये पारसी लोगों के द्वारा मनाया जाता है। किस देश में? ईरान देश में मनाया जाता है। हाजी अली दरगाह दोस्तों ये कहाँ पर स्थित है? तो बल्ली तट पर, मुंबई का बल्ली तट पर स्थित है। Poverty and un British rule in India ये जो पुस्तक है इसके लेखक कौन है? दादा भाई नारोजी इसके लेखक हैं। नेक्स्ट है, कौन सी नदी अमरकंटक की पहाड़ी से निकलती है? तो नर्मदा नदी निकलती है। नेक्स्ट सवाल है, संगाई हिरण किस राज्य का राजकीय पशु है? तो मणिपुर राज्य का राजकीय पशु है। तो उसी तरह राजस्थान का चिंकारा एंड पंजाब का राजकीय पशु क्या है? Black buck. पंचायती राज में महिलाओं को कितना आरक्षण दिया जाता है? 1/3 दिया जाता है। राज्य और संबंधित आधिकारिक भाषा को असंगत चुने दोस्तों ये सवाल पूछा गया था। तो केरल और कन्नड़ दिया गया था। केरल का दोस्तों भाषा कन्नड़ नहीं है, तो क्या है दोस्तों आप कमेंट बॉक्स में बताना। लेकिन दोस्तों कन्नड़ जो है ये कर्नाटक का आधिकारिक भाषा है। तो केरल का जो आधिकारिक भाषा क्या है कमेंट बॉक्स में बताइए। नेक्स्ट सवाल देखते हैं, कंपनी गेल जो है, जो गेल लिमिटेड, ये मध्य प्रदेश के किस सिटी में ग्रीन हाइड्रोजन का निर्माण के लिए एक संयंत्र स्थापित किया है? तो मध्य प्रदेश का गुना में दोस्तों। दोस्तों नेक्स्ट सवाल है, जनवरी 2022 के अनुसार सबसे ज़्यादा बेरोजगारी किस राज्य में है? तो किस राज्य में है? सही आंसर इसका हो जाएगा दोस्तों हरियाणा राज्य में है। मानव विकास सूचकांक 2020 का पूछा गया था, इसमें कौन सा स्थान भारत का है? 131 है। नेक्स्ट है दोस्तों, मुर्दा अपरदन रोकने के लिए क्या सही रहेगा, ये सवाल पूछा गया था। तो क्या क्या सही रहेगा देखिए, वृक्षारोपण, सीढ़ीनुमा कृषि एंड समोज रेखीय जुताई। नेक्स्ट सवाल है, बसवराज बोम्मई द्वारा एक योजना शुरू की गई थी, वो किस राज्य के मुख्यमंत्री हैं? तो ये कर्नाटक के मुख्यमंत्री हैं। द्रोणाचार्य पुरस्कार 2021 किसे दिया गया है दोस्तों लाइफ टाइम के श्रेणी में? तो टीपी ओसेफ दोस्तों आपके ऑप्शन में दिया गया था, जो कि सही आंसर हो जाएगा और ये एथलेटिक्स से संबंधित है। नेक्स्ट सवाल है, संध्या गुरुंग को किस स्पोर्ट में द्रोणाचार्य पुरस्कार मिला है? तो बॉक्सिंग क्या स्पोर्ट्स में मिला है संध्या गुरुंग को। नेक्स्ट सवाल है, किस राज्य पुलिस ने महिलाओं और बच्चों के खिलाफ अपराध को रोकने के लिए पिंक फोर्स शुरू किया है? तो गोवा पुलिस ने किया है। 22वें आंकड़े के अनुसार सबसे ज़्यादा बेरोजगार किस राज्य में है? हरियाणा राज्य में है। 2021 में कितने द्रोणाचार्य पुरस्कार मिला है कितने जनों को? तो 10 जनों को मिला है। तो नेक्स्ट सवाल है, राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार का नाम बदलकर मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार कब किया गया? तो 6 august 2021 को किया गया। नेक्स्ट दोस्तों है, निम्नलिखित में से कौन सा आपातकाल लगाने के लिए अनुच्छेद नहीं है? तो 358 ये आपातकाल से संबंधित नहीं है, ये तीनों दोस्तों संबंधित हैं, 352, 356 एंड 360, यहाँ दोस्तों आप पढ़ सकते हैं। नेक्स्ट सवाल है, महिला एवं बाल विकास मंत्रालय ने शिक्षा मंत्रालय और यूनिसेफ के साथ मिलकर 7 मार्च 2022 को कौन सा एक अभूतपूर्व अभियान का शुभारंभ किया है? तो सही आंसर हुआ कन्या शिक्षा प्रवेश उत्सव योजना का शुभारंभ किया है, अभियान का शुरुआत किया है। नेक्स्ट सवाल है, उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन ये किस राज्य में पाए जाते हैं? केरल राज्य में। चोरालकु त्योहार दोस्तों किस राज्य का त्योहार है? अरुणाचल प्रदेश का त्योहार है। नेक्स्ट है, राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने किसको 28 मई 2022 को लोकपाल अध्यक्ष का अतिरिक्त भार दिया है? तो प्रदीप कुमार मोहंती को दिया गया है। नेक्स्ट सवाल है दोस्तों, वर्ल्ड कुश्ती चैंपियनशिप में किसने सिल्वर मेडल जीता है? अंशु मलिक ने जीता है। बाल साहित्य पुरस्कार 2021 कितने भाषाओं में दिया गया है? तो 22 भाषाओं में दिया गया है। नेक्स्ट सवाल है, जैन धर्म में जीन का अर्थ क्या होता है? विजेता यानी विनर होता है। पेरियार नदी कहाँ से निकलती है? केरल से निकलती है। नेक्स्ट सवाल है, प्रथम पंचवर्षीय योजना का अध्यक्ष कौन थे? तो पंडित जवाहरलाल नेहरू थे। 2021 का वर्ल्ड चैंपियनशिप कुश्ती में रजत पदक अंशु मलिक ने जीता। नेक्स्ट सवाल दोस्तों पूछा गया था, अनंत नागेश्वर राव के पहले इकोनॉमिक्स मुख्य सलाहकार कौन थे? तो कृष्णमूर्ति थे। पंचायत का जो पंचायत सबसे पहले किस राज्य में लागू हुआ था? राजस्थान में दोस्तों लागू हुआ था। 1930 में नमक कर से संबंधित आंदोलन कौन सा है? दांडी मार्च है।
तो चलिए दोस्तों अब 25 august 2022 को जितने भी सवाल पूछे गए थे डिस्कस करते हैं। तो पूरे 60 सवाल। पहला सवाल है दोस्तों, नाबार्ड का फुल फॉर्म क्या है पूछा गया था। तो National Bank for Agriculture and Rural Development इसका सही आंसर होगा। नाबार्ड का दोस्तों जो हेडक्वार्टर है मुंबई में स्थित है। इसको एस्टैब्लिश कब किया गया था? 12 जुलाई 1982 में किया गया था। जो चेयरमैन नाबार्ड के हैं DGR Chintala हैं। दोस्तों नेक्स्ट सवाल है कि श्रीलंका एंड सिंगापुर में कॉमन दोस्तों कौन सा लैंग्वेज, आधिकारिक लैंग्वेज कौन सा है, आधिकारिक भाषा कौन सा है? तो तमिल भाषा इसका सही आंसर होगा। भारत, श्रीलंका एंड सिंगापुर का तीनों देश में दोस्तों ये भाषा बोले जाते हैं। नेक्स्ट सवाल है किस पारा एथलेटिक्स को पद्म भूषण 2022 से सम्मानित किया गया? तो देवेंद्र झाझारिया दोस्तों इसका सही आंसर होगा। तो आज भी दोस्तों यानी 25 august को भी सारे के सारे करंट अफेयर हमारा GK Kraze आपसे ही पूछे गए हैं, एक भी सवाल दोस्तों बाहर नहीं पूछा गया है। नेक्स्ट सवाल है दिगंबर ये किस धर्म से संबंधित है? सही आंसर क्या होगा दोस्तों? ये जैन धर्म से संबंधित है। दिगंबर एंड श्वेतांबर ये दोनों जैन धर्म के दोस्तों पार्ट हैं। दोस्तों नेक्स्ट सवाल है काल बैसाखी किस राज्य से संबंधित है? तो दोस्तों ये पश्चिम बंगाल से संबंधित है, इसका सही आंसर हो जाएगा। और साथ साथ ये बांग्लादेश में भी दोस्तों निर्वाचनों के अधीक्षण निदेशन नियंत्रण का निर्वाचन आयोग में निहित होना ये किस अनुच्छेद में स्थित है? तो अनुच्छेद 324 इसका सही आंसर होगा। काल बैसाखी किस राज्य से संबंधित है? दोस्तों ये पश्चिम बंगाल से संबंधित है। पश्चिम बंगाल और बांग्लादेश में जो आंधी तूफान आता है दोस्तों उसको काल बैसाखी कहते हैं। नेक्स्ट सवाल है हॉर्नबिल त्यौहार किस राज्य में मनाया जाता है? तो नागालैंड राज्य में दोस्तों मनाया जाता है। ये हर साल हर बार दोस्तों रेलवे के एग्जाम में पूछा जाता है, 2 से 3 बार। नेक्स्ट सवाल है 2023 में अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति के 140वें सेशन की मेजबानी कौन सा शहर करेगा? तो मुंबई शहर करेगा, इसका सही आंसर होगा। कहाँ पे दोस्तों? जियो वर्ल्ड सेंटर में। और ये भी याद रखिए 2024 का समर ओलंपिक्स कहाँ होने वाला है? फ्रांस का पेरिस में होने वाला है। 2028 में दोस्तों ये लॉस एंजलिस में होने वाला है। नेक्स्ट वाले तमिलनाडु और पुदुचेरी का राजनीतिक दल कौन सा है जिसकी स्थापना दोस्तों 1972 में की गई? तो ऑल इंडिया अन्ना द्राविड़ मुनेत्र कड़गम इसका सही आंसर होगा। ये राजनीतिक दल का नाम है। इसकी स्थापना दोस्तों 1972 में की गई। नेक्स्ट सवाल उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम 2019 के प्रावधानों का प्रयोग करते हुए केंद्र सरकार ने उपभोक्ता संरक्षण नियम 2021 को कब अधिसूचित किया है? तो 28 दिसंबर 2021 को किया है। नेस्ले इंडिया की पहली फैक्ट्री कहाँ स्थापित हुई थी? तो सही आंसर क्या होगा दोस्तों? ये मोगा में हुई थी जो कि पंजाब में स्थित है। नेक्स्ट वाला सीमांत उत्पाद औसत उत्पाद से अधिक हो तो क्या होता है? तो दोस्तों औसत उत्पाद में वृद्धि होती है। नेक्स्ट वाला प्रथम स्वदेशी कोविड-19 किट का नाम क्या है? तो एंटी SARS-CoV-2 इसका सही आंसर होगा।
दोस्तों नेक्स्ट सवाल है, भारत ने किस देश के साथ पान बिजली समझौता पर मंजूरी दिया है? तो भूटान के साथ, ऑप्शन भूटान इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट सवाल दोस्तों पूछा गया था, RMI India किसके साथ मिलकर जनवरी 2022 में भारत में इलेक्ट्रिक वाहनों पर बैंकिंग रिपोर्ट जारी की है? तो नीति आयोग ने की है, सही आंसर होगा। और RMI का फुल फॉर्म क्या होता है? Rocky Mountain Institute. तो भारत में कितने नेशनल पार्टी हैं सवाल पूछा गया था दोस्तों, 8 नेशनल पार्टी हैं, सही आंसर होगा 8। तो दोस्तों 25 august के बस इतने ही सवाल हैं और इस वीडियो में इतने डिस्कस करेंगे। लेकिन दोस्तों हमारे GK Kraze application का जो PDF में आपको कम्प्लीटली फ्री जो आपको मिल रहा है वहाँ पे पूरे 60 सवाल आपको मिल जाएंगे। तो डाउनलोड कर लीजिए, इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है। डाउनलोड करने के बाद दोस्तों PDF section में जाइएगा, वहाँ पे Group D Exam Analysis का एक सेक्शन बनाया गया है, वहाँ पे दोस्तों topic wise PDF हर टॉपिक का वहाँ पे मिलेगा। सबसे बेस्ट एनालिसिस दोस्तों मिल रहा है। साथ साथ दोस्तों जिस जिस टॉपिक से आपके एग्जाम में सवाल पूछे जा रहे हैं उन सभी टॉपिक को वहाँ पे शामिल किया गया है, एक भी टॉपिक को दोस्तों नहीं छोड़ा गया है। अगर आप Group D exam में अच्छा मार्क लाना चाहते हैं, जीके सेक्शन में अच्छा मार्क दोस्तों लाना चाहते हैं, तो GK Kraze application जरूर डाउनलोड कर लीजिए। इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है।